हेलो आज हम डिकम्पोजीशन और कार्बोनेट्स की बात करेंगे कि मैटल कार्बोनेट्स का डिकम्पोजीशन जो है वो कैसे होता है हमारे पास 92 मैटल होते हैं इसका मतलब है कि 92 मैटल कार्बोनेट भी होंगे और अगर 92 metal carbonate है तो वो कैसे decompose होंगे यह question है अब problem तो यह है कि हमको 92 metal तो याद ही नहीं है वोगर 92 metal याद नहीं है तो उनका decomposition हम कैसे बताएंगे यह तो बड़ी मुश्किल की बात है तो इसके लिए हमने एक trick बनाई है जो हम आपके साथ share करेंगे अब वो trick क्या है यह आप त्रिमूर्थी देख रहा हूं इनका नाम पता क्या है इसका नाम है अमर इसका नाम है अकबर और इसका नाम है एंथनी अमर अकबर एंथनी और इनको metal खाना जो है वो बहुत पसंद है तो अमर के पेट में कौन से metal मिलेंगे अकबर के पेट में कौन से metal मिलेंगे और एंथनी के पेट में कौन से metal मिलेंगे अब देखो जरा प्र scheduled में जह हमने टाइगनोस किया तो इसमें हम को सोडियव को पुटाइसियुum हैं सिगर किला नको करते हैं कि इसमें लीटियम है वह इंउस्टन नहीं है तो सोडियम पटासियुग्रीयम से लिह पौर मेर्टन है वो इसके लेमे मिले हमरे की मिले की अब आप सोच रहा होगे सब्सक्राण की बात करें तर बींतों कुझ कि अब बात करें हमने एंथनी की गजा आप इसके पेट में हम्हें है तक मिला सिल्बर, गोल्ड, प्लैटिनम एंड मर्कुरी यह और मैंट मैंटल मिले हमको यह मैंटल जो है बड़े प्रैसियस होते है अब देखो जरा अमर के साथ प्रॉब्लम क्या है अमर के साथ यह प्रॉब्लम है कि इसको प्यास बहुत लगी है नेकि यह पानी पी ली सकता क्यों क्योंकि अगर इसने पानी पिया तो यह मैंटल जो है वाटर के साथ वाइलेंट ली डियक्ट करते हैं वाटर के साथ इनकी डियक्शन जो है एक्स्प्लोसिव होती है इसका पेट फट जाएगा अगर इसने पानी पिया तो तो यह विचार हमें साथ प्यासा ही रहता है और इसके साथ प्रॉब्लम क्या है इसके पेट में प्रैसियस मैटल है यह कभी थाइलेंड कभी सेंगापूर कभी स्वेटी जडलेंड यह तो कभी घ्रूम ही नहीं पाएगा आपको के पेट में क्या है तो इसके पेट में पूर मैंटल इसके पेट मेंटल टोटल हो गए कितने इस मैं जुआ तो कितने पचक्पार तो ऐटी फौर जो है वो इसके प्रेट में मिलेंगे अब 84 मेटर में आपको जितने याद आते जाएं उस सब इसमें लिखतो तो देख हमको कौन कौन सा याद आ रहा है हमको लीथियम याद आ रहा है हमको बेरिलियम मैगनिसियम कैल्सियम स्ट्रॉन्पियम बेरियम एल्यूमीनियम टिन लैड कॉपर जिंग निकेल आपको जितने भी मैटल याद आते जाएं वो सब इसमें अंब भड़ दो तो 92 मैटल का सेपरेशन हमने कैसे किया 4 मैटल अमर के पेट में 4 मैटल एंथनी के पेट में और रिमेनिंग 84 मैटल जो है वो अकवर के पेट में चले गए तो अब देखते हैं जो अमर के पेट में जो मैटल है उनकी कार्बोनेट का डिकंपोजिशन कैसे होगा तो सोडियम मैटल था तो कार्बोनेट होगा सोडियम कार्बोनेट अगर हमने इसको हीट किया तो यह डिकंपोज नहीं होगा तो नो डिकंपोजिशन यह डिकंपोज नहीं होगा फिर पोटैसियम कार्बोनेट इसको हम हीट करेंगे तो यह भी डिकंपोज नहीं होगा पिर दूबीडियम कार्बोनेट इसको हमने हीट किया तो यह डिकंपोज नहीं होगा और सीजियम कार्बुनेट इसको हम हीट करेंगे तो ये भी डिकम्पोस नहीं होगा इसका मतलब है कि अमर के पेट में जो मैटल है उनके कार्बुनेट डिकम्पोस नहीं होते तो ये मैटल कार्बुनेट जो है वो डिकम्पोस नहीं होंगे अब अकवर के पेट में जो मैटल है उनकी कार्बॉरेट जो है वो कैसे डिकम्पोज होगे तो इसके पेट में कितने मैटल है इसके पेट में मैटल है 84 84 84 84 मैटल का डिकम्पोजिशन कैसे होगा तो देखें जड़ा देखो जड़ा मैगनिशियम कारगुनेट इसको आप हीट करोगे तो मैगनिशियम ऑक्साइड बनेगा और कारबन डाइट सबनेगा जिंक कार्बोनीट हीट कर रहे होते क्या बनेगा जिंक ऑक्साइड एंड कार्बन डैक्साइड लीथियम कार्बोनीट हीट करोगे क्या बनेगा लीथियम ऑक्साइड एंड कार्बन डैक्साइड ये तो एक्वेशन पहली दो बैलेंस थी यह एक्वेशन क्या बैलेंस है बिल्कुल बैलेंस है फिर इसके बाद लैड कार्बुनेट हीट करोगे तो लैड ऑकसाइड और कार्बन डाइकसाइड और कौन सा बचा कैल्सियम कार्बुनेट यह बहुत कौमन है हीट करोगे क्या बनेगा कैल्सियम उसल्ट है कार्बण डाइं सबस्चंड है की कि मैटल क्रीट जो है वो डिकंपोजा के क्या बनाएंगे मेंटल अकसाइड और कार्बन डासाइड गैस को बस क्या शहर्णत मैटल कार्वो नीट अगर आप इसको हीट करोगे तो मैटल ऑक्साइड बनेगा एंड कार्बन डैक्सट गैस जो है वो डिलीज होगी सेंपल है तो अकबर के पेट में जितने भी मैटल होते हैं उनके कार्बनेट डिकम्पोज होंगे तो मैटल ऑक्साइड बनाएंगे और कार्बन डैक्सट गैस जो है वो डिलीज करेंगे तो यह हमारे एंधनिवाई है और इनके मैटल कार्बोनेट जो है वो कैसे डिकम्पोज होंगे तो सिल्वर का कार्बोनेट क्या होगा वो होगा एजी तू सियो थी यह सिल्वर कार्बन का फॉर्मूला है, जिकम्पोस करोबें तो ये मैठल बनाएगा, कारबन डाइकशाड गैस देगा एंद ऑक सीजन गैस देगा, तो यहाँ पर 2 गैस, जो है, वो डिलीज होगी, कारबन डाइकसड गैस एड होगी, एक्कविशन को हम बैलेंस जो है, वो, करेंगे, यहाँ पर यह लगाएंगे तो silver हो जाएगा four, four करेंगे silver, carbon हो गया two, तो इधर carbon को two करें, oxygen हो गया six, तो यह four और यह two six, फिर आता है mercury carbonate, इसको आपने heat किया, तो यह mercury, यह carbon dioxide and oxygen gas जो है वो देगा, equation को balance करना है, two करेंगे था, तो इधर भी two हो जाएगा, carbon two है, तो carbon two हो जाएगा, oxygen six है, तो यह four और यह two six, तो अब इसके बाद gold and platinum, यह तो less reactive metal है, तो इनके बहुत कम compound चुरह बनते हैं, तो इनके metal carbonate को हम छोड़ देते हैं, अगर decompose होगा, तो वो ऐसी decompose होगा, metal, carbon dioxide and oxygen, कैसे decompose होगे, metal, carbon dioxide and oxygen, तो लिख लेते हैं दर, तो इनके metal carbonate, किसके anthony भाईगे, heat करोगे, तो decompose होगे, किस में, metal, फिर co2 gas बनाएगे, and, o2 gas बनाएगे, यह decomposition होगे, thank you so much for watching this video, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लेज उसको like करें, उसको share करें, अगर आपने हमारे channel को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो प्लेज उसको subscribe करें, thank you once again for watching this video,